दोस्तों, आज मैं आपको जादुई कढ़ी चावल की कहानी सुना रही हूँ। चंदनपुर गांव में किशन और मदन नाम के दो भाई रहते थे। किशन पैसे वाला था जबकि मदन गरीब था। किशन ढाबा चलाता था और मदन और किशन दोनों ही मिलकर ढाबा चलाते थे। पर जब ढाबा अच्छा चलने लगा तो किशन ने मदन को अपने घर और काम से अलग कर दिया। मदन सीधा साधा था, इसलिए कुछ नहीं बोला। मदन ने शुरू से ही खाना बनाना सीखा था, इसलिए उसने अलग होने के बाद एक छोटे से ठेले पर कढ़ी चावल बेचना शुरू कर दिया। गांव में किशन का ढाबा होने की वजह से मदन के कढ़ी चावल का ठेला ज़्यादा नहीं चलता था। मदन दयालु स्वभाव का था, वो गरीब और भूखे लोगों को मुफ्त में ही कढ़ी चावल खिला दिया करता था। मदन की बेटी रूपा के पैर में चोट आई थी, जिसके कारण वो ठीक से चल नहीं पा रही थी। उसका इलाज शहर में हो सकता था, जिसके लिए मदन को दो लाख रुपए की ज़रूरत थी। पर मदन के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो अपनी बेटी का इलाज करा सके। इस बात को लेकर वह बहुत परेशान रहता था। क्या करूं, शहर के डॉक्टर ने बोला है कि रूपा का इलाज जितनी जल्दी हो पैर उतनी ही जल्दी ठीक हो जाएगा। अगर उसमें देर हो गई तो पैर हमेशा के लिए ख़राब हो जाएगा। एक बार किशन भैया से बात करके देखता हूँ, शायद वो थोड़ी मेरी मदद कर दें। मदन अपने भाई से इस बारे में बात करने के लिए जाता है। किशन, है पागल हो रहा है क्या? दो लाख रुपए की रकम थोड़ी होती है। एक तो पहले ही मेरा ढाबा ठीक से नहीं चल रहा, घर में बड़ी दिक्कत चल रही है, और फिर तो कढ़ी चावल का ठेला लगाता है। तेरी कमाई नहीं होती क्या जो मुझसे मांगने के लिए आ गया? किशन अभी मदन पर गुस्सा हो ही रहा था कि तभी एक बूढ़ा व्यक्ति किशन के ढाबे पर आता है। बूढ़ा व्यक्ति कहता है, भैया कुछ खाने को दे दो, बहुत भूख लगी है, भगवान तुम्हारा भला करेगा। किशन, लो, एक मांगने वाला पहला या दूसरे मांगने वाला बाद में आ गया। जब देखो मेरे ढाबे पर भिखारियों की भीड़ लगी रहती है। मेरे ढाबे से फूड़ी कोड़ी तो क्या, एक निवाला भी किसी को नहीं मिलेगा। चले जाओ यहाँ से, निकल जाओ। मदन समझ गया था कि कहीं ना कहीं किशन ये सब उसे ही सुना रहा है। वह निराश हो जाता है। बूढ़ा व्यक्ति भूखा ही वापस चला जाता है। कभी मदन उसे से आवाज़ लगाता है, मदन, अरे बाबा रुको, मेरा पास ही ठेला है, वहाँ पर चलो, मैं कुछ खिलाता हूँ। मैं अपना ठेला वापस घर ही जा रहा था। ये कढ़ी चावल है, ये तुम खा लो और अपने घर भी लेते जाओ। जीते रहो बेटा, भगवान तुम्हें जीवन की हर खुशी दे।
कढ़ी चावल को देखकर बूढ़ा व्यक्ति बहुत खुश होता है और मदन को दुआएं देता हुआ चला जाता है। मदन के मन में रूपा को लेकर बहुत चिंता थी। ऐसे ही दिन बीत रहे थे, पर मदन का पैसों का कोई इंतजाम नहीं हो रहा था। एक दिन मदन जब कढ़ी चावल का ठेला लगा रहा था, तभी वहाँ से कुछ साधु महात्मा गुजर रहे थे। सभी महात्मा बहुत भूखे थे। वो आपस में बात करने लगे। पहला साधु, बहुत भूख लगी है। हम साधुओं को देखकर उस ढाबे वाले ने मुफ्त में भोजन खिलाने के लिए साफ मना कर दिया है। एक बार इस कढ़ी चावल के ठेले वाले से भी पूछ लेते हैं, शायद यही हमारी मदद कर दे, हमें खाना खिला दे। दूसरा, हाँ हाँ, पूछ कर देख लेते हैं, नहीं तो भूखे ही मंदिर की ओर बढ़ जाएंगे। बेटा, बहुत भूख लगी है, क्या तुम हमें कुछ खिला सकते हो? मदन, हाँ हाँ महात्मा जी, ये तो मेरा बड़ा सौभाग्य है कि आप मुझ गरीब के ठेले पर कढ़ी चावल खाओगे। आप सब यहाँ बैठो, मैं आप सबके लिए कढ़ी चावल की प्लेट बनाता हूँ। मदन सभी साधुओं के लिए बढ़िया तरीके से कढ़ी चावल तैयार करता है। मदन के ठेले के कढ़ी चावल खाकर साधु महात्मा तृप्त हो जाते हैं। साधु, तुम सचमुच बहुत दयालु हो और तुम कहीं ना कहीं किसी के दुख में अपना दुख ढूंढते हो। मदन उन साधुओं को अपनी परेशानी बताता है। साधु, तुम्हें परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। हम तुम्हें एक ऐसा मंत्र बताते हैं जिसकी सहायता से तुम जब भी कढ़ी चावल बनाओगे तो वो दुगने हो जाएंगे और उनका स्वाद भी बढ़िया हो जाएगा। इससे तुम्हारी बिक्री शुरू हो जाएगी। तुम आराम से अपनी बेटी रूपा का इलाज शहर में करवा सकते हो और तुम्हें एक बात का हमेशा ध्यान रखना है। मैं तो रो, तो तो मैं रोज़ाना अपने ठेले से सौ गरीब और लाचार लोगों को कढ़ी चावल मुफ्त में खिलाने होंगे। मदन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मैं इस बात का पूरा पूरा ध्यान रखूँगा। उन साधु महात्माओं का मंत्र पढ़कर उस दिन से मदन कढ़ी चावल बनाने लगा। मदन के कढ़ी चावल इतने स्वादिष्ट होते थे कि आसपास के सभी गांव और शहर के लोग उसके पास कढ़ी चावल खाने के लिए आते थे। मदन सौ गरीबों को भी अपने ठेले से रोजाना मुफ्त में कढ़ी चावल खिलाता था। धीरे धीरे मदन की बिक्री बढ़ी। अब उसके पास लोग भी ज़्यादा आने लगे थे, इसलिए उसने धीरे धीरे कढ़ी चावल की एक बड़ी दुकान खोल ली। मदन के पास इतने पैसे इकट्ठा हो गए थे जिससे वह अपनी बेटी रूपा के पैर का इलाज भी करवा लिया और वो फिर से चलकर स्कूल जाने लगी थी। मदन की बेटी रूपा, बापू देखो मैं फिर से चल सकती हूँ, बापू मेरा पैर बिल्कुल ठीक हो गया है। मदन की पत्नी जानकी, आज मैं सचमुच अपनी बच्ची के लिए बहुत खुश हूँ। उन साधु महात्माओं ने आपको वो मंत्र देकर हमारे जीवन के दुखों को दूर कर दिया है।
मदन, हाँ जानकी, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। वो साधु महात्मा तो कोई भगवान का ही रूप लेकर आए थे। मेरी बेटी का पैर ठीक हो गया, बस मेरे लिए तो यही बहुत बड़ी खुशी की बात है। किशन को जब मदन की तरक्की के बारे में पता चलता है तो वह अपना समूह लेकर रह जाता है। मदन को दूसरों की भलाई करने का फल मिल गया था और उसके जीवन में ढेर सारी खुशियाँ आ जाती हैं। सीख, दोस्तों, हमें इससे एक सीख भी मिलती है, जो दूसरों का भला करता है भगवान सदा उसकी सहायता करते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.